कि मोगट तक हाय दोस्तों आज हम बनाएंगी साड़ी के बॉक्स से एक बड़ा सा बॉक्स जिसमें बच्चों की टोस वगरें रख सकते हैं यक वेले साली का भोक्स लिया है यहां में गण से दुसरे बॉक्स को इस पर चिपकाने वाली हो इसको अच्छे से चिपकाना है यदि गण मशिन काम नहीं कर रही हो उससे चिपक नहां रहो तो आप सेलो टेप का यूज भी कर सकते है यह देखिए यह अच्छे से पैक हो गया है इसी प्रका से हमें और भी तीन कवर को जोईन करना है गण मशिन से इससे इसलिए मैंने यूज किया है क्योंकि इससे कोई भी कागज या कोई भी पूट्टा हो जो भी का बॉक्से से वो जल्दी से चिपक जाते है और कभी निकलते नहीं देखो यह दूसरा बॉक्स के कवर को मैंने अब उस पर जोईन करने के लिए रख दिया है अच्छे से प्रेशर देना है क्योंकि यह गर्ण मशीन से चिपकाने के लिए उसको सुखने से पहले दबा कर उसको जोईन करना चाहिए देखिए यह तयार है अब हम चौथे बॉक्स को भी इसको जोईन करने के लिए रख देंगे मैं अभी सिर्फ दिखा रही हूँ जोईन करने के बाद आपको फिर से दिखाऊंगी ऐसे अच्छे से पैक करके उसको देख कर फिर जोईन करूँ आप आगे फिछे अच्छे से देख लो यह अच्छे से बन गया है अब हम इसमें बीच में एक बॉक्स का कवर डालेंगे एक बॉक्स का बेस होगा इसलिए हमें इसे अच्छे से चिपकाना है एक देखो मैं इसको अंदर से डाल के गन मेशिन से अंदर से चिपकाने वाली हूँ एक देखो इस प्रकारो दिखेंगा अब एक और एक कवर है यह बॉक्स का ही फ्रंट साइट का कवर है इसको मैं गन मेशिन से वो नीचे लगाया हुआ पुट्टा जो है उसको चिपाने के लिए इसको उस पे लगाने वाली हूँ एक देखो अब ऐसे लगीगा इससे हमारे बॉक्स और भी अच्छा दिखेगा यह दिखो एक बॉक्स तयार हो गया है नीचे से मैंने सेलोटेफ से को और भी स्ट्रॉंग बना दिया है आप भी इसको सेलोटेफ जरुद यूज़ करो सभी तरफ से यह सही बन गया है आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब जरूर करना बिल आइकों को जरूर क्लिक कर दीना क्योंकि मेरा निच्ट वीडियो जो भी आएगा आपको पता चल जाएगा और आप उसको इंजोई कर सकेंगे thank you for watching my video कर दो